सारा मैदा जाके आपकी इंटिस्टाइंस में ऐसे चिपक जाता है अगर मैदा हमारे स्टमक में चिपकता है तो अमेरिकन और यूरोपियंस आज तक उनका क्या होता? जो कि रोज ब्रेड और पास्ता खाते हैं वाटेवर यू एट लाइक मैदा या आटा which goes into your stomach और वहाँ पे enzymes उसे simple form में break करते हैं then it moves to intestine जहाँ पे absorption होता है nutrients का and intestine की internal lining mucus से covered होती है जहाँ पे मैदा या फिर आटा कुछ भी stick नहीं हो सकता so मैदा इंटस्टाइन या फिर स्टमक को चिपक जाता है यह सरा सर गलत है and it is also biologically impossible so the real issue is not eating मैदा digest very fast and increases your blood spike मैदा कंपेड तु आटा बहुत जल्दी डाइजेश्ट हो जाता है इससे आपका ब्लड शुकर ज्यादा स्पाइक होगा compared to आटा it has low nutrition, a longer shelf life and यह जंक फूद में बहुत ज्यादा यूस किया जाता है because of its texture and versatility so मैदा will not alone do a lot of harm have to have the balance in your diet so share this real with a person who feels मैदा स्टमक में चपक जाता है